मार्केट में अभी हम अगर मंथली देखें तो मंथली यहाँ पर एक डबल टॉप देखने को मिल रहा है हमें और यहाँ पर थोड़ा सा हमें कल की एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी है तो यहाँ पर थोड़ी सी वीकनेस देखने को मिल सकती है। अभी हम देखते हैं कि यहाँ पर हम ट्रेडिंग कैसे करें। अगर मंथली का अगर हम सपोर्ट देखें तो 17,400 यहाँ पर एक हमें सपोर्ट नज़र आ रहा है। 17,000 मार्केट 400 अगर लेवल क्रॉस कर देती है तो बहुत ज़्यादा हमें फिर यहाँ पर क्लियरली हमें विजिबल हो जाएगी कि मार्केट में एक शार्प सेलिंग आ सकती है और मार्केट में हमें पंद्रह हज़ार छः सौ छः सौ तक के कुछ महीनों में हमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम वीकली में कैसा, क्योंकि कल वीकली भी एक्सपायरी होगी तो हमें वीकली में भी थोड़ा सा ध्यान देना होगा। वीकली में अगर आप यहाँ पे थोड़ा बड़ा सा देखोगे तो यहाँ पर आपको एक डबल टॉप देखने को मिल रहा है। तब मार्केट में अगर इसको टॉप को अगर क्लियर करना है और बनाना है तो मार्केट में एक हमें शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है, लेकिन थोड़ी सी रेंज के बाद मार्केट में शार्प सेलिंग आ सकती है। कल के दिन नहीं तो परसों के दिन यहाँ पर आ, सेलिंग आएगी। वीकली में हमें एक डबल टॉप देखने को मिल रहा है और वीकली में अगर हम बात करें तो हमें ये वाली लेवल को और जब मार्केट क्रॉस करेगा तभी हम यहाँ पर एक शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है। अभी अगर डेली की बात करें तो डेली में अगर हम देखा जाए तो मार्केट में उस दिन जो बजट के दिन जो शार्प बाइंग ऊपर की तरफ आई थी इस कैंडल के बाद, अभी ये वाला जो जोन है ये थोड़ा सा मार्केट को होल्ड कर सकता है। अभी इस जोन को जब मार्केट पार करेगा तो बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली सेलिंग यहाँ पर बढ़ जाएगी और हमें सत्रह हज़ार सॉरी सोलह हज़ार नौ सौ पचास तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। अभी कल क्या हो सकता है मार्केट में, यहाँ पर हमें एक ऊपरी लेवल पे, ऊपरी टाइम फ्रेम में तो हमें एक डबल टॉप देखने को मिल रहा है। अभी नीचे क्या हो सकता है, कल मार्केट ओपन होते ही थोड़ा सा बुलिशनेस दिखा सकता है और मार्केट मार्केट यहाँ पे सत्रह हज़ार चार सौ नब्बे और सत्रह हज़ार तीन सौ चालीस इस दौरान मार्केट थोड़ा सा वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। क्योंकि क्या होगा, जब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाली जो कैंडल बनी है बजट के दिन, तो यहाँ से मार्केट में एक शार्प सेलिंग आई थी और यहाँ से मार्केट में थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिला था। अभी हो सकता है जिनका यहाँ पर स्टॉप लॉस होगा, होगा वो अपनी पोजीशन होल्ड करने की आ, कोशिश करेंगे और सिक्योर करने की कोशिश करेंगे, तो मार्केट यहाँ पर थोड़ा सा वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। हमें शार्प सेलिंग कब देखने को मिल सकती है, अगर सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार तीन सौ पचास का जो लेवल है अगर ये ब्रेक हो जाता है तब हमें काफ़ी ज़्यादा शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है और आने वाला टारगेट हमें सत्रह हज़ार का कल फर्स्ट टारगेट हो सकता है अगर ये लेवल अगर क्रॉस करता है तो, या तो फिर मार्केट यहाँ से ऊपर की ओर निकल सकता है। तब मार्केट, ये बात ध्यान में रखनी होगी कि मार्केट अगर इसी लेवल में खुलता है या गैप अप खुलता है, तब मार्केट थोड़ा सा ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो कल हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते मार्केट से कि यहाँ पर शार्प सेलिंग आएगी करके, तब थोड़ा सा कल बच के ट्रेड करना चाहिए और थोड़ा वॉलेटिलिटी से बचना चाहिए। कल वैसे भी मार्केट हमें बुलिश ही देखने को मिल सकता है। अभी नेक्स्ट देखते हैं bank nifty कैसे बिहेव कर, bank nifty में कैसे दिख रहा है हमें। हम पहले मंथली देख लेते हैं क्योंकि मंथली एक्सपायरी है, तो मंथली एक्सपायरी में भी अगर हम देखें यहाँ पर हायर है तो लगातार लगाया था, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर भी एक डबल टॉप देखने को हमें मिल सकता है। तो मार्केट अभी तो दूर है रेंज, अगर उसको ये थर्ड वाला सॉरी फोर्थ वाला अगर लेग बनाना है तो मार्केट को नीचे आना पड़ेगा, और मार्केट को नीचे आने के लिए इस ले ये जो लेवल है सत्रह सॉरी उनचालीस हज़ार आठ सौ और उनचालीस हज़ार चार सौ, ये जो चार सौ पॉइंट की रेंज है इसको बचा के रखना पड़ेगा, और इसी रेंज में मार्केट क्या थोड़ा सा वॉलेटिलिटी हो सकता है। तभी हमने ऑप्शन बायर खास करके मार्केट में ऐसी रेंज में थोड़ा सा बचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कल वीकली और मंथली एक्सपायरी है तो यहाँ पर जो प्रीमियम है वो काफ़ी जल्दी डीके हो जाएगा और ज़्यादा लॉस ले बैठेंगे। तो अभी हम वेट करके चलेंगे। अभी वन डे में देखते हैं, सॉरी वन वीक में देखते हैं हम। वन वीक में भी सेम है, वन वीक में भी यहाँ पर भी हमें एक ट्रिपल टॉप देखने को मिल रहा है। मार्केट ऊपर की लेवल के जाने के बाद यहाँ पर एक ट्रिपल बॉटम टॉप देखने को मिल रहा है। अभी मार्केट को ये वाली लेवल क्रॉस करनी पड़ेगी, तब जाके मार्केट में एक मार्केट में एक शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है। अभी वन डे में हम देखते हैं वन डे में किस तरह से आ, मार्केट बिहेव कर रहा है इसको। हाँ ठीक है, वन डे में भी आ, जो हमारे सेम बजट वाले दिन की जो कैंडल थी उसको अगर मार्केट क्रॉस कर देता है तब हमें शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है और आने वाला टारगेट काफ़ी फास्ट होगा। अभी यहाँ पर मार्केट आने के बाद थोड़ा सा वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है मार्केट। कल या तो गैप अप ओपन ओपन होके यहाँ पर ऊपर की ओर लेवल ऊपर चला जाएगा, क्योंकि यहाँ से अगर नीचे नीचे टाइम फ्रेम में अगर इसको डबल थोड़ा सा वीकनेस दिखाना है तो यहाँ पर एक डबल टॉप बनाने के लिए ऊपर जाना पड़ेगा। इसलिए मार्केट में हो सकता है कर कल यहाँ पर एक शार्प बाइंग देखने को मिले और ऊपरी लेवल से जि, जिन लोगों ने सेल किया था वो अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। सेम यहाँ पर क्या होगा कि जो लोग यहाँ पर बाय करके बैठे थे वो अपनी पोजीशन को सिक्योर करने के लिए यहाँ पर और बाइंग कर सकते हैं। तब यहाँ पर हमें थोड़ा सा वेट करना होगा। यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी बढ़ जाएगा मार्केट में, लेकिन अगर उनचालीस हज़ार तीन सौ पचास का लेवल अगर क्रॉस करती है मार्केट थ्री नाइन थ्री फाइव ज़ीरो अगर मार्केट क्रॉस करता है तो अब हमें नीचे के और ज़्यादा अग्रेसिवली बाइंग देख, देखने को मिल सकती है और अठारह अड़तीस हज़ार पाँच सौ के टारगेट भी हमें एक दो दिन में देखने को मिल सकते हैं। अभी नेक्स्ट नेक्स्ट क्या हो सकता है, मार्केट में हमें थोड़ा सा वेट करके चलना चाहिए। मार्केट ऊपरी लेवल यहाँ पे थोड़ा सा स्टॉप लॉस होगा, छोटा स्टॉप लॉस है और ऊपर लेवल में हम बाय करके चल सकते हैं। मार्केट में अभी भी थोड़ा सा बुलिशनेस मार्केट जा सकता है। अगर ये लेवल क्रॉस कर देता है उनचालीस हज़ार तीन सौ पचास की तो हम सेल कर सेल करके चलना चाहिए। अभी के लिए इतने। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली लाइक कीजिए। Thank you.